नमस्कार साथियों, मैं अतुल भारत और आज हम कक्षा सातवीं की जो विज्ञान की पाठ्य पुस्तक है उसका पाठ छः भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने पादपों में पोषण, जंतुओं में पोषण, तंतु से वस्त्र तक, ये सारे चैप्टर हम लोग कर चुके हैं और इनके क्वेश्चन आंसर भी हम लोगों ने लगा चुके हैं। अगर आपने उन सबको नहीं देखा है तो आप चैनल पे विजिट कीजिएगा और आपको सारे क्वेश्चन आंसर सब मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट को भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा ताकि आप देख सकें। वीडियो में आपको एंड तक बने रहना है ताकि आप समझ सकें कि वीडियो में हमें क्या बताया जा रहा है। तो जैसे कि आपके सामने भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन, तो आपको एक चीज पता लग गई होगी कि यहाँ पे बात जो हो रही है वो परिवर्तन की हो रही है। और कैसा परिवर्तन है? भौतिक और रासायनिक। ठीक है, तो दैनिक जीवन में हमें अपने आसपास बहुत से परिवर्तन दिखाई देते हैं। इन परिवर्तनों में एक या अधिक पदार्थ सम्मिलित हो सकते हैं। उदाहरण के लिए, आपकी माताजी आपसे शीतल पेय बनाने के लिए पानी में शक्कर घोलने के लिए कहती है। शक्कर का विलयन बनाना एक परिवर्तन है। मतलब जब हम शक्कर का कोई घोल बनाते हैं पानी में, तो वो पानी तो अब रहा नहीं, अब तो वो मीठा पानी हो गया, तो परिवर्तन हो गया। इसी प्रकार दूध से दही जमाना एक अन्य परिवर्तन है। कभी-कभी दूध खट्टा हो जाता है। दूध का खट्टा होना भी एक परिवर्तन है। खींचा हुआ रबड़ बैंड भी किसी परिवर्तन को प्रदर्शित करता है, क्योंकि जब आपने देखा होगा रबड़ बैंड नॉर्मल, नॉर्मल कैसा होता है, बट जब आप उसको खींचते हैं तो वह लंबा हो जाता है, तो वो भी एक परिवर्तन है। ऐसे दस परिवर्तनों की सूची बनाई है जिन्हें आप अपने आसपास देखते हैं। इस अध्याय में हम कुछ क्रियाकलाप करके इन परिवर्तनों की प्रकृति का अध्ययन करेंगे। मतलब हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे हम प्रैक्टिकल करेंगे इस चैप्टर में कि कैसे कैसे कैसी उनके अंदर प्रकृति होती है, उनका नेचर क्या है और फिर वो उसमें परिवर्तन कैसे होता है। देखिए, व्यापक रूप से ये परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं, भौतिक और रासायनिक। ठीक है, तो भौतिक परिवर्तन क्या होता है? तो यहाँ पे छह दशमलव एक में बता रहे हैं कि कागज के एक टुकड़े को चार टुकड़े को चार वर्गाकार टुकड़ों में काटिए। अब प्रत्येक वर्ग को पुनः चार टुकड़ों में काटिए। इन टुकड़ों को फर्श पर अथवा किसी मेज पर इस प्रकार लगाइए कि जिससे टुकड़े परस्पर जुड़कर कागज के टुकड़े का मूल आकार ले ले। देखिए यहाँ पे चित्र चार दशमलव एक में दिखा, छह दशमलव एक में दिखाया भी गया। देखिए इस प्रकार से हमने काट काट के इसको ऐसे हमने करना है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब क्या होता है कि स्पष्ट रूप से आप टुकड़ों को पुनः जोड़कर मूल टुकड़ा नहीं बना सकते, मतलब दोबारा नहीं बना सकते आप वैसे कागज का पुनः वैसा टुकड़ा। भाई एक बार आपने तोड़ दिया, काट दिया, आप जोड़ने की कोशिश करोगे लेकिन दोबारा थोड़ा ना वैसे कागज बन जाएगा। लेकिन क्या कागज के गुण में कोई परिवर्तन हुआ? मतलब कागज तो कागज ही रहा ना, कागज से कुछ और थोड़ी ना बन गया कि कागज से वो पेंसिल बन गया या लकड़ी बन गया या बुरादा बन गया, वो तो कागज का कागज ही रहा। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं भौतिक परिवर्तन। अब आप थोड़ा थोड़ा समझ गए होंगे। अब देखिए, अपनी कक्षा के चौक बोर्ड के आसपास फर्श पर गिरे चौक पाउडर को एकत्रित कर ले अथवा चौक के एक छोटे टुकड़े का चूर्ण पाउडर बना ले। इस पाउडर में थोड़ा जल मिलाकर पेस्ट बना ले। इसे चौक में के आकार में बेल कर सूखने दें। क्या आप चौक को चूर्ण से फिर चौक बना सकते हैं? कांच या प्लास्टिक के कटोरे में थोड़ी बर्फ लीजिए। बर्फ के थोड़े से भाग के पिघलने तक बर्तन को धूप में रखें। अब आपके आसपास बर्फ और जल का मिश्रण होगा। अब कटोरे को हिमकारी मिश्रण बर्फ और नमक में रख दें। क्या जल फिर से ठोस बर्फ बन गया? अब क्रियाकलाप 6.4 में क्या बोलते हैं कि एक पात्र में थोड़ा सा जल लेकर उसे उबालिए। क्या आपको जल की सतही से भाप निकलती दिखाई देती है? उबलते हुए जल से कुछ दूरी पर भाप के ऊपर किसी बर्तन को उल्टा करके रखिए। बर्तन के भीतरी सतह को देखिए, क्या आपको वहां जल की कोई बूंद दिखाई देती है? 6.5 में क्या है कि ज्वाला पर कार्य करते समय सावधानी बरतें कि उपयोग किए जा चुके लोहे की आरी के ब्लेड को चिमटे से पकड़िए। ब्लेड के मुक्त सिरे को के अग्र अगले भाग को कैसे स्टो, गैस स्टोव की ज्वाला पर रखिए। अब ये क्या करना है, ये थोड़ा मुश्किल काम है लेकिन मैं बता रहा हूं, लेकिन आपको ये आग वाला जो कार्य है ना ही करे तो बेहतर है, लेकिन आप समझ सकते हैं इसको ऐसे ही, ठीक है, थ्योरी में ही हम समझ सकते हैं कि क्या करना है कि एक जो उपयोग किए जा चुके लोहे की आरी के ब्लेड को चिमटे से पकड़िए। ब्लेड के मुक्त सिरे के अग्र अगले भाग को गैस स्टोव की ज्वाला पर रखिए। कुछ मिनट तक प्रतीक्षा कीजिए। क्या ब्लेड के अग्र भाग के रंग में कोई परिवर्तन होता है? ब्लेड को ज्वाला से हटाइए। कुछ समय बाद अग्र भाग को पुनः देखिए, क्या इसका पहले वाला रंग वापस आ जाता है? क्रियाकलाप 6.1 और 6.2 में आपने देखा कि कागज या चौक के आमाप साइज में परिवर्तन हो जाता है। क्रियाकलाप 6.3 और 6.4 में जल की अवस्था परिवर्तित हो जाती है, ठोस से द्रव अथवा गैस से द्रव। क्रियाकलाप 6.5 में आरी के ब्लेड का रंग गर्म करने पर परिवर्तित हो जाता है। पदार्थ के आकार, उसके आमाप मतलब उसके साइज, रंग और अवस्था जैसे गुण भौतिक गुण कहलाते हैं। वह परिवर्तन जिसमें किसी पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तन हो जाता है भौतिक परिवर्तन कहलाता है। भौतिक परिवर्तन सामान्यतः उत्क्रमणीय होता है। ऐसे परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता। अब हम दूसरे प्रकार के परिवर्तन पर विचार करते हैं। अब देखिए, अब रासायनिक परिवर्तन की बात हो गई है, ठीक है। तो रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है कि अभी हमने भौतिक परिवर्तन की बात करी। अब रासायनिक परिवर्तन में कि लोहे में जंग लगना एक ऐसा परिवर्तन है जिससे आप भली भांति परिचित हैं। यदि आप लोहे के एक टुकड़े को कुछ दिनों के लिए खुले में छोड़ दे तो इस पर भूरे रंग के पदार्थ की परत जम जाती है। जंग के बारे में आप सबको पता है ना। अब ये पदार्थ जंग कहलाता है, रस्ट, इंग्लिश में रस्ट कहते हैं, और यह प्रक्रम जंग लगना कहलाता है। चित्र छह दशमलव दो में आप देख सकते हैं। देखिए लोहे की कुछ जंग लगी वस्तुएं हैं, हम खुले में रख देते हैं अपने घर में, छत पे कुर्सी रख दी या कुछ और सामान रख दिया, जो लोहा बेकार हो गया वो रख दिया, वो उसमें पानी लगता है तो वो ऐसा हो जाता है। अब पार्क अथवा लोन आदि के लोहे के दरवाजे अथवा बगीचों या पार्क आदि में रखी लोहे की बेंच और लोहे की लगभग कोई भी वस्तु जो खुले में रखी रहती है में जंग लग जाती है। आपने देखा होगा कि घर में रखी कुल्हाड़ी, हथौड़ा आदि को वायु में कुछ दिनों तक खुला रख देने पर उनमें जंग लग जाती है। रसोई में लोहे का गीला तवा कुछ समय तक खुला छोड़ देने पर उसमें जंग लग जाती है। जंग लोहा नहीं है, जंग उस पदार्थ लोहे से भिन्न होती है जिस पर यह लगती है। आइए हम कुछ ऐसे और परिवर्तनों पर विचार करें जिनमें नए पदार्थ निर्मित होते हैं। अभी एक चीज तो आपको पता लग गया कि जंग जो है वह लोहा नहीं होता, वह अन्य पदार्थ होता है जो उस पर लग जाती है। और इसलिए अगर आप देखोगे कि जंग लगने पर ना जो वस्तु होती है उसका वेट बढ़ जाता है। या आपको बहुत कम लोग बताएंगे, कभी क्वेश्चन आ जाता है कि अगर लोहे पे जंग लग जाए तो जो लोहा है, जो वो वस्तु है, क्या उसका वजन में कोई परिवर्तन आएगा? तो जी हाँ, परिवर्तन आएगा। ठीक है, तो ये चीज है। अभी क्रियाकलाप छह दशमलव छह में एक ये भी प्रश्न है, लेकिन हम इसको हम थोड़ा बाद में कर सकते हैं। इतना समझना बहुत महत्वपूर्ण है और जो चैप्टर है इसी प्रकार हम आगे पढ़ते रहेंगे। आपने वीडियो को यहाँ तक देखा, बहुत बहुत ये एक सराहनीय बात है। अभी नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं, नई नई वीडियो स्टार्ट हो रही हैं। जो पुरानी वीडियोज आपको उनको टाइम से देखना है। एग्जाम्स के टाइम शुरू हो गए हैं, वापस स्कूल खुल गए हैं, तो अपना ध्यान भी रखना है। और सर्दी का समय भी आ गया है, तो अपना पूर्ण ध्यान आपको रखना है। त्योहारों का समय भी है और पढ़ते भी रहना है। तो ये वीडियो जो थी वो यहीं तक थी और हम रासायनिक परिवर्तनों में दोबारा शुरू करेंगे वीडियो और इसको फिर आगे करके हम नेक्स्ट वीडियो में इसको हम कंप्लीट करेंगे। तो ये वीडियो यहीं तक थी। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और बाकी विज्ञान की कक्षा सात की हमारा पर्यावरण, हमारे अतीत, ध्रुवा वसंत के सारे चैप्टर है वो ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।